राधिका इंतजार कर रही थी मेघांश के घर लौटने का, पर वह लौटा ही नहीं। राधिका अब रोने लगी और बार बार उसे कॉल कर रही थी। इधर बीच में मेघांश का फोन बज रहा था, पर वह फोन उठा ही नहीं रहा था। आयांश भी ये देख रहा था। वह जानबूझकर फोन नहीं उठा रहा था। खुद ही फोन रिसीव करता है और मेघांश को पकड़ा देता है, पर मेघांश काट देता है। आयांश गुस्सा हो जाता है और फिर से फोन बजता है। इस बार आयांश गुस्से से कहता है, अंडरस्को अगर तुमने फोन काटा ना तो इस बार राधिका को तुम्हारी सच्चाई बता दूंगा। मेघांश गुस्सा हो जाता है, फोन उठाता है और रिसीव करता है। उधर से राधिका कहती है, अंडरस्को कहाँ हो आप और क्या हुआ आपको? आप क्यों ऐसा कर रहे हो हमारे साथ? आ जाओ ना घर, हम इंतजार कर रहे हैं आपका। मेघांश अपनी ठंडी आवाज में इतना ही कहता है, अंडरस्को ठीक है। ये बोलकर उठकर बिना कुछ कहे अपनी गाड़ी के पास चला जाता है और गाड़ी स्टार्ट करके वहां से निकल जाता है। आयांश बस गुस्से से उसे देखता रह जाता है। कुछ देर बाद वह घर पहुंचता है। घर पहुंचकर वह अंदर आता है और अंदर आने के साथ ही उसे गार्डन के सोफे पर बैठी राधिका दिख जाती है। राधिका को देखकर वह भागते हुए आती है, पर मेघांश उसे इग्नोर करके अंदर चला जाता है। मेघांश गिला था और उसके कपड़ों में मिट्टी लगी हुई थी। राधिका को समझ नहीं आता ये कहाँ गया था और यह उसे इग्नोर क्यों कर रहा है। माना कि झगड़े हुए, इसका मतलब यह नहीं कि ऐसे इग्नोर करेगा। राधिका को काफी बुरा लग रहा था, इसलिए राधिका भागती है और उसके पीछे जाती है। उसका हाथ पकड़ लेती है, पर मेघांश हाथ झटक कर छुड़वाकर कमरे में चला जाता है और अंदर से दरवाजा बंद कर देता है। राधिका हैरान हो जाती है कि मेघांश उसे कमरे में नहीं आने देना चाहता है। राधिका दरवाजे को बार बार खोलने की कोशिश करती है, पर दरवाजा खुलता ही नहीं। वह परेशान हो जाती है, पर मेघांश दरवाजा खोलता ही नहीं। तकरीबन आधे घंटे तक खड़े रहने के बाद जब दरवाजा नहीं खुलता, राधिका निराश होकर बच्चों के कमरे में चली जाती है और उनके साथ लेट जाती है। न जाने कब वह सो जाती है, उसे पता ही नहीं चलता। अगले दिन सुबह राधिका जल्दी से उठकर तैयार होकर बाहर आ जाती है और मेघांश के कमरे के सामने आकर दरवाजा खटखटाती है, पर दरवाजा खुला था। वह देखती है तो मेघांश नहीं है। वह बाहर आ जाती है और देखती है कि मेघांश की पसंदीदा गाड़ी भी नहीं थी। मतलब वह गाड़ी को लेकर चला गया है कहीं, बिना कुछ बताए। राधिका को काफी बुरा लगता है। कुछ देर बाद उसका ट्रीटमेंट भी शुरू होने वाला था और अभी मेघांश नहीं था। ऐसे ही पूरा दिन बीत जाता है और मेघांश तकरीबन रात के बारह बजे बजे घर आता है। बिना किसी तरह से कुछ कहे वह कमरे में चला जाता है और दरवाज़ा अंदर से बंद कर देता है।
अब राधिका गुस्से के साथ दरवाजे पर लात मारते हुए कहती है, अंडरस्को, दरवाज़ा खोलिए। पर वह दरवाज़ा खोलता ही नहीं। वह फैसला करती है कि जब वह उसे इग्नोर कर रहा है और उससे बात नहीं कर रहा है, वह भी नहीं करेगी। वह पूरा कोशिश करती है, पर वो मेघांश को इग्नोर कर ही नहीं पाती। राधिका रोते हुए मन में कहती है, अंडरस्को, यह ऐसा क्यों कर रहा है? ये खुद को क्या समझते हैं? मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। यह मेरे साथ ऐसा कर रहा है। ये बोलते हुए वह रोने लगती है। काफ़ी देर तक रोने के बाद वह बच्चों के साथ सो जाती है। ऐसे ही हफ़्ते बीतने लगते हैं और कब एक महीना बीत जाता है, राधिका को पता ही नहीं चलता। वह पूरी तरीके से ठीक हो चुकी थी और सबसे खुशी की बात यह थी कि उसे अपने बच्चों को भी खोना नहीं पड़ा। हाँ, काफ़ी ज़्यादा मुश्किल आई, बहुत ज़्यादा, पर खुशी की बात यह थी कि बच्चों को खोना नहीं पड़ा। ये सोचकर उसे काफ़ी अच्छा लग रहा था। वह यही बात सोचकर खुश हो रही थी कि अब वह दो महीने की प्रेग्नेंट है। एक बार भी मेघांश ने उससे बात नहीं की, कभी उसे देखा तक नहीं। वह तो बच्चों से भी बात नहीं करता, जैसे कि बच्चों से और राधिका से किसी से इसका मतलब ही नहीं। राधिका को भी इस चीज़ की आदत पड़ चुकी थी। राधिका बच्चों के लिए आज अच्छे से खाना बनाती है और उसके बाद बच्चों को अपने हाथों से खाना खिलाती है। वह फैसला करती है कि आज वह बच्चों को लेकर घूमने जाएगी, पर मेघांश की परमिशन लेना तो जरूरी था, वरना उसके बिना परमिशन के वह गार्डन तक नहीं जा सकती थी। इसलिए पूरे एक महीने तक वह घर से निकली भी नहीं। न जाने क्यों मेघांश ने बहुत ज़्यादा बॉडीगार्ड्स बढ़ा दिए थे। हर जगह बॉडीगार्ड्स थे, वह निकल भी नहीं सकती थी। ये सब सोचते हुए राधिका डाइनिंग टेबल के पास खड़ी थी, तभी अचानक दरवाज़ा खुलता है और मेघांश अंदर आता है। आज पहली बार इन एक महीने में मेघांश दोपहर के टाइम घर आया था, वरना सुबह निकलता और रात के बारह बजे या एक बजे बजे आ जाता। कभी कभी घर ही नहीं लौटता। ये सब देखते हुए राधिका उसके पास जाती है, पर वह इग्नोर करके जाने लगता है। राधिका को मौका मिल गया था, वह उसका हाथ पकड़ लेती है और उसकी आंखों में देखते हुए कहती है, अंडरस्को, आपको क्या हुआ? आपकी प्रॉब्लम क्या है? आप ऐसा क्यों कर रहे हो? वह कुछ जवाब नहीं देता और जाने लगता है, पर राधिका भी उसके पीछे पीछे कमरे तक आ ही जाती है। मेघांश कुछ ढूंढने लगता है, जब उसे मिल जाता है, वह राधिका को बिना देखे दरवाज़ा खोलकर जाने लगता है। पर राधिका उसे खींचने की कोशिश करती है, पर वह हिला तक नहीं पता। मेघांश को गुस्सा आता है और कुछ सोचते हुए वह जानबूझकर नीचे गिर जाती है और चिल्लाती है। मेघांश आवाज़ सुनकर जल्दी से पीछे मुड़ता है और राधिका को नीचे गिरा हुआ देखकर जल्दी से उसके करीब आता है और उसे अपनी बाहों में उठा लेता है और बिस्तर पर सुलाता है।
राधिका उसे खींच लेती है और गले लगा कर कहती है, अंडस्को, आपको क्या हुआ? आप क्यों ऐसा कर रहे हो? उसने उसकी कमर में हाथ लपेट लिया था और अपने हाथों को उसकी गर्दन पर रख लिया था। वह पूरी तरह से मेघांश से चिपक चुकी थी। मेघांश कुछ देर तक उसे ऐसे ही देखता रहा। उसके बाद जबरदस्ती खुद से दूर करने की कोशिश करता है, पर वह ऐसा कर ही नहीं पाता। राधिका के इतनी करीब होने से उसका शरीर रिएक्ट करने लगता है। उसे पता था अगर थोड़ी देर ऐसा ही चलता रहा तो जो चीज़ उसने रोक कर रखी थी वह फिर से शुरू हो जाएगी। वह अपने फीलिंग्स को किसी को दिखाना नहीं चाहता था। वह अब कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता था। राधिका की वजह से पहले ही वह काफ़ी कमज़ोर पड़ चुका था, पर अब नहीं। ये सोचकर वह जुनून के साथ उसे दूर धक्का देता है, जिससे राधिका को काफ़ी दर्द होता है और वह कहती है, अंडस्को, आप क्या कर रहे हो? ये बोलते हुए राधिका जल्दी से निराशा के ऊपर आ जाती है और उसके होठों को देखते हुए एकदम से नीचे झुककर उसके होठों को चूम लेती है। मेघांश उसे देखते हुए जैसे कंट्रोल से बाहर चला जाता है और राधिका को अपने नीचे करके उसके होठों को बुरी तरीके से चूमने लगता है। जल्दी जल्दी उसके शर्ट के बटन खोलने लगता है और मेघांश उसकी साड़ी को उसके पैरों के पास से ऊपर करता है और उसके पैरों को सहलाने लगता है। राधिका मुस्कुराती है और गहरी गहरी सांस लेने लगती है। मेघांश उसके होठों को छोड़कर उसकी गर्दन को चूमने लगता है। राधिका उसके कमर पर हाथ रखकर धीरे धीरे अपने हाथों को उसकी बेल्ट के पास लाती है। उसे पता है मेघांश की नाराजगी दूर करने के लिए इससे अच्छा कुछ हो ही नहीं सकता है, इसलिए वह उसकी बेल्ट खोलने की कोशिश करती है, पर उसे हो ही नहीं पाता। मेघांश खुद ही अपना बेल्ट एक हाथ से उतार कर साइड में फेंकता है और राधिका की कमर को अपनी कमर से चिपका लेता है। राधिका के मुंह से आह निकल जाती है। मेघांश ऐसा करने से राधिका गहरी गहरी सांस लेते हुए उसे देखती है और मेघांश उसकी गर्दन को चूमते हुए उसके और बॉडी में एंटर करता है। राधिका कसकर उसके साथ को पकड़ लेती है और गहरी गहरी सांस लेने लगती है। मेघांश मूव करने लगता है। राधिका को काफ़ी अच्छा लग रहा था इतने दिनों बाद मेघांश के करीब आकर। उसे बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा था कि उसने मेघांश से ये सब कहा, पर बुरा तो उसे भी लग रहा था ना जब तुम मेघांश से बच्चों को मारने की बात की थी। वह अपने बच्चों को कैसे खो सकती है? ये सब याद करके वह मेघांश के चेहरे को देख रही थी। मेघांश उसे नहीं देख रहा था। वह उसकी गर्दन को चूम रहा था और उसमें डूबा हुआ था और राधिका की आहें पूरे सुनाई दे रही थी। पूरे एक महीने बाद मेघांश उसके करीब आया था, वह भी उसके फोर्स करने पर। कुछ मिनट हुए थे कि अचानक मेघांश अपना मुंह उठाकर उसे देखता है और रुक चुका था। वह मूव नहीं कर रहा था, जिससे राधिका हैरानी से कहती है, अंडस्को, क्या हुआ? आप रुक क्यों गए? मेघांश एकदम से उसे छोड़ देता है और उठकर अपना बेल्ट पहनने लगता है।
जिसे देखकर राधिका हैरान हो जाती है और अपनी साड़ी को ठीक करते हुए उसके करीब आती है और कहती है, अंडस्को, आपको क्या हुआ? आप ऐसा क्यों कर रहे हो? एक महीना हो चुका है, ना तो आप बात कर रहे हो और ना ही घर भी टाइम से लौटते हो और मुझे अपने कमरे में भी आने नहीं देते। आप ऐसा क्यों करते हो? वह रोते हुए कहने लगती है, पर मेघांश को जैसे फर्क नहीं पड़ रहा था। वह दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है, पर राधिका दरवाजे के सामने आ जाती है और कहती है, अंडस्को, बिल्कुल नहीं, मैं आपको जाने नहीं देने वाली हूँ। ये सुनकर उसकी आंखों में देखता है और कहता है, अंडस्को, हट जाओ। ये सुनकर राधिका गुस्से में कहती है, अंडस्को, नहीं हटूंगी। वह उसे गले लगाकर उसके शर्ट के बटन खोलने लगती है जो उसने बंद कर दिए थे। उसे ऐसा करता देखकर मेघांश उसे बिस्तर पर ले जाकर पटक देता है और कहता है, अंडस्को, तो तुम यही चाहती हो ना? ये बोलकर वह उसके करीब आ जाता है और कहता है, underscore, okay, I will fulfil your wish. ये बोलते हुए वह बुरी तरीके से राधिका की गर्दन को चूम रहा था। वह चूम नहीं रहा था, काट रहा था। इससे राधिका को काफी दर्द होता है और वह कहती है, अंडस्को, आप क्या कर रहे हो? छोड़ो। ये बोलकर वह उसे अपने ऊपर से हटाने की कोशिश करती है। अब तक मेघांश पागल सा हो चुका था और खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। वह जानवरों की तरह राधिका के साथ फिजिकल होने लगता है। राधिका रो रही थी, चिल्ला रही थी, पर वह उसे छोड़ ही नहीं रहा था। उसे छोड़कर बिना कुछ कहे वॉशरूम चला जाता है और राधिका को ऐसी हालत में छोड़कर बाहर चला जाता है। काफी दिनों बाद राधिका के करीब आकर मेघांश को तो अच्छा लग रहा था, पर वह अपने गुस्से के चलते राधिका के साथ बहुत गलत कर चुका था। इसके बारे में गुस्से की वजह से वह सोच भी नहीं रहा था। वह बस अपनी ख्वाहिश पूरी करके चला जाता है। राधिका कमरे में रो रही थी। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि मेघांश उसके साथ ऐसा कर रहा है। वह तो बस सब कुछ सही करना चाहती थी जो गलतफहमी उनके बीच में थी, पर मेघांश ऐसा कुछ करेगा उसने सोचा भी नहीं था। वह काफी देर तक बिस्तर पर लेटी रहती है और उसके बाद उठकर वॉशरूम चली जाती है। फ्रेश होकर बाहर आकर बिस्तर को देखती है, जिसकी हालत सही नहीं थी। वह उसे ठीक करती है और लेट जाती है। उसे आज एहसास हो चुका था कि मेघांश उससे प्यार कर ही नहीं सकता। मेघांश को बस अपनी हवस की पड़ी है। मेघांश से प्यार की उम्मीद रखना बेकार है। ये सोचते हुए वह कब सो जाती है उसे पता ही नहीं चलता। जब शाम को वह सोकर उठती है तो उसे थोड़ा अच्छा लगता है, पर अभी भी उसे अपने लोअर बॉडी में काफी दर्द हो रहा था। वह उठकर वॉशरूम जाती है और कपड़े बदलकर बाहर आ जाती है क्योंकि उसकी साड़ी पूरी तरीके से खराब हो चुकी थी। वह अब बाहर जाकर बच्चों को देखती है। सारे बच्चे खेल रहे थे। बच्चों को देखकर उसे अपने बचपन की याद आने लगती है। थोड़ा थोड़ा याद आता है कि वह काफी खुश रहती थी, खेलती थी, कोई झमेला नहीं था। पर अब उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। उसका मन कर रहा था कि वह बचपन में लौट जाए, जहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सोचते हुए वह सोफे पर आकर बैठ जाती है और तभी उसके दिमाग में एक ख्याल आता है।
और वो कहती है, अंडरस्को, सिया दीदी, उसकी हालत इतनी खराब है। हमारे और मेघांश के बीच में सही होते हुए भी इतना कुछ है तो फिर सिया के साथ क्या हो रहा है? उसकी हालत कितनी खराब है। ये सोचकर वह और भी ज़्यादा उदास हो जाती है और फिर सोचती है, अंडरस्को, उन दोनों की ज़िंदगी कैसे बर्बाद हो चुकी है और अब तो मेरी बेस्ट फ्रेंड रीवा की भी ज़िंदगी खराब हो जाएगी, क्योंकि अगले महीने रीवा की शादी है। ये सब सोचकर वह उदासी से अपनी गाल पर हाथ रख लेती है और बच्चों को देखने लगती है। बच्चे खेलते हुए उसके करीब आ जाते हैं क्योंकि उन्हें भूख लग चुकी थी, उन्हें खाना चाहिए। ये देखकर वह किचन में चली जाती है खाना बनाने के लिए। वह बच्चों के लिए जल्दी जल्दी खाना बनाकर उन सबको बुलाती है खाना खाने के लिए। वे सब आ जाते हैं और खाना खाने लगते हैं। राधिका उन्हें देखती रहती है। अभी बस सात बजे बज रहे थे और उसे पता था शायद मेघांश दो दिन तक घर न लौटे, पर उसने ये भी फैसला कर लिया था कि जब वह घर लौटेगा वह उससे बात ही नहीं करेगी। मेघांश से वह खुद दूर जाएगी। ये सोचकर वह गुस्से के साथ हाथों की मुट्ठी बना लेती है और फैसला करती है, अंडरस्को, आज मैं मेघांश से बात करूंगी। अब मुझे अपने मम्मी पापा से मिलना है। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं करूंगी कि मेघांश मुझे कैद करके रखे। तो क्या होने वाला है इसके बाद? क्या राधिका मेघांश के कैद से निकल पाएगी? और क्या होगा जब बच्चों को इन सब के बारे में पता चलेगा? और कब मेघांश राधिका के साथ ऐसा बर्ताव कर रहा है? जानने के लिए पढ़ते रहिए। रात का वक्त, मेघांश का ऑफिस। मेघांश ने लैपटॉप साइड में रखकर सीट से टिक गया और एक गहरी सांस लेकर कुछ सोचने लगा। दोपहर को जो उसने राधिका के साथ किया था, अब उसे भी बुरा लग रहा था। उसे राधिका के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसने बहुत गलत किया था राधिका के साथ। एक तो वह प्रेग्नेंट थी, ऊपर से उसे बुरी तरीके से परेशानी से उसे शायद बहुत दर्द भी हुआ होगा। पर वह क्या करता, वह होश में नहीं था। वह तो बस अपना गुस्सा निकालना चाहता था और आज उसने अपना गुस्सा निकाल भी लिया था। ये सोचते हुए वह उठ गया और उठकर अपना कोट अपने हाथ में लेकर बाहर निकल गया। बाहर निकलते ही सभी लड़कियां चुपचाप उसे देखने लगीं। मेघांश काफी आकर्षक लग रहा था और वह काफी गुस्से में भी था। वह ऑफिस बिल्डिंग से बाहर निकला और अपनी गाड़ी में बैठकर कुछ सोचकर घर न जाकर सीधा राजावत मेंशन की ओर चला गया। वहां पहुंचकर उसने गाड़ी रोकी और गाड़ी से उतरकर अंदर चला गया। अंदर जाकर देखा कि सब कुछ एकदम नॉर्मल था। उसके मम्मी पापा भी चाय पी रहे थे सोफे पर बैठकर। उसने कुछ नहीं कहा और अपने कमरे में चला गया। उसकी मम्मी ने पूछा, अंडरस्को, तुम अकेले आए हो, बच्चों को और राधिका को नहीं लेकर आए हो? ये सुनकर वह बोला, अंडरस्को, नहीं। इतना कहकर वह अपने कमरे में चला गया और कुछ फाइलें लेकर बाहर आ गया।
और फिर से घर के लिए निकल गया। घर पहुंचकर उसने अंदर आकर घर की हालत देखी। उसने गहरी सांस ली, क्योंकि बच्चों ने पूरी तरह से तबाही मचा दी थी घर में। वो खेल रहे थे, पर घर की हालत बहुत बिगाड़ दी थी। उसने अपने बच्चों को ढूंढना शुरू किया। सभी हाइड एंड सीक खेल रहे थे और जबरदस्ती सब भाइयों ने बड़े वाले भाई को भी शामिल कर लिया था। उसने बाकी सबको ढूंढा और बड़ी आसानी से ढूंढ भी लिया। उसने सबको एक साथ उठाया और कहा, अंडरस्को, मम्मी कहाँ है? छोटा वाला बोला, अंडरस्को, मम्मी कमरे में आराम कर रही है। वह सबको रखकर कमरे में चला गया। कमरे में जाकर देखा कि राधिका बिस्तर पर लेटी हुई थी और अपने हाथों को आंखों पर रखी थी। उसने आज एक पीली साड़ी पहनी थी जिस पर गोल्डन रंग का बॉर्डर था और सफ़ेद ब्लाउज। अपने बालों को ऐसे ही खुला छोड़ दिया था। उसे देखकर लग रहा था कि वह दर्द में थी। वह राधिका के करीब गया और उसके पास बैठकर उसके कंधे पर हाथ रखना चाहा। राधिका ने अचानक से उसके हाथ को झटक दिया और उठकर बाहर जाने लगी। मेघांश ने उसका पल्लू पकड़ लिया और पूछा, अंडरस्को, क्या हुआ? ये सुनकर राधिका की आंखों से आंसू निकल आए। इतना कुछ होने के बाद भी वह पूछ रहा था क्या हुआ। वह गुस्से से पीछे मुड़कर मेघांश को देखती और अपने साड़ी का पल्लू फाड़ देती। वह हिस्सा मेघांश के हाथ में रह जाता और राधिका बाहर चली जाती। राधिका को इतना ज़्यादा गुस्से में देखकर मेघांश को काफ़ी बुरा लगता है। वह सॉरी बोलने आया था पर राधिका तो कुछ सुनना ही नहीं चाहती थी। उस दिन के बाद से राधिका ने उसे देखना तक छोड़ दिया था। अब राधिका खुद उससे दूर जा रही थी। देखते ही देखते एक महीने बीत गए और रीवा की शादी का दिन भी करीब आ गया। एक हफ्ते बाद रीवा की शादी थी, इसलिए आज मेघांश को और राधिका को बच्चों को लेकर राजावत मेंशन जाना था। उन्होंने अपना जरूरी सामान पैक किया और बच्चों के कुछ खिलौने ले लिए, जो उन सबको बहुत पसंद थे और उसके बाद घर से निकल गए। दो घंटे में वो राजावत मेंशन पहुंच गए। वहां पहुंचकर सारे बच्चे काफ़ी एक्साइटेड हो गए क्योंकि उन सबको खेलना था और काफ़ी देर से गाड़ी में बैठे रहने के कारण उन्हें बहुत बोरियत हो रही थी। घर पहुंचते ही वो सब भाग गए और खेलना शुरू कर दिया। इधर मेघांश के दादाजी और दादी जी भी बच्चों को देखकर काफ़ी खुश हो गए। इधर शादी की तैयारियां आज से ही शुरू हो चुकी थी और सारे बच्चे भी काफ़ी खुश थे। वो डेकोरेशन देख रहे थे। घर को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा था और रीवा अपने कमरे में बिछौने पर बेसुध सी पड़ी थी। वह काफ़ी ज़्यादा रो रही थी। इन कुछ महीनों में उसने अपनी हालत इतनी ज़्यादा खराब कर ली थी कि वह बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ चुकी थी। रीवा ने अपना फ़ोन निकाला और किसी को कॉल किया। फ़ोन पर नर्स की आवाज़ आई, अंडरस्को, जी बोलिए। रीवा ने कहा, अंडरस्को, देवांश को ज़रा फ़ोन दीजिए। ये सुनकर नर्स ने देवांश को फ़ोन दिया। देवांश ने फ़ोन लेकर अपनी दर्द भरी आवाज़ में कहा, अंडरस्को, सॉरी, मैं नहीं आ पाऊंगा। मैं बेबस हूँ, मेरी फैमिली उसके कब्जे में है। मैं अपने प्यार की वजह से अपनी फैमिली को कुर्बान नहीं कर सकता हूँ।
ये सुनकर रीवा ने कहा, अंडरस्को, मुझे माफ़ कर दो। मेरी वजह से इतना कुछ हुआ तुम्हारे साथ। तुमने मुझे मना भी किया था पर मैं नहीं मानी। क्या करूँ, प्यार तो हो जाता है ना, पर मेरी छोटी सी गलती की वजह से तुम्हारे साथ इतना कुछ हो रहा है। ये सुनकर देवांश ने हंसते हुए कहा, अंडरस्को, अब क्या ही कर सकते हैं। अब मुझे भूल जाओ, मुझसे कांटेक्ट करने की कोशिश मत करना। ये सुनकर रीवा रोते हुए बोली, अंडरस्को, नहीं नहीं, मैं नहीं भूल सकती हूँ तुम्हें। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती हूँ। तुम्हें पता है ना, मैं मर जाऊंगी तुम्हारे बिना। ये सुनकर देवांश ने कहा, अंडरस्को, देखो, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मैं भी तुम्हारे बिना मर जाऊंगा, पर यहाँ पर बात मेरी फैमिली की है और मैं उनकी जान को अपनी वजह से खतरे में नहीं डाल सकता हूँ। मेरी जान इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है जितनी मेरी फैमिली की है। मेरी फैमिली के सारे मेंबर्स को उसने किडनैप करके रखा है। उसने कहा है शादी के बाद छोड़ देगा। ये कहकर उसने फ़ोन काट दिया और रीवा रोने लगी। तभी कोई दरवाज़ा खटखटाता है। वह जल्दी से आंसू साफ करके अच्छे से अपने दुपट्टे को सही करते हुए दरवाजे के पास जाकर दरवाज़ा खोलती है तो वह राधिका होती है। राधिका को देखकर वह हैरान हो जाती है और कहती है, अंडरस्को, तुम यहाँ? राधिका ने कहा, अंडरस्को, हाँ, हम कुछ देर पहले ही आए हैं। बच्चे अभी बाहर खेल रहे हैं। हमने सोचा कि तुमसे बात कर लिया जाए। ये सुनकर रीवा सूजी हुई आंखों से उसे देखती और कहती है, अंडरस्को, अब कहने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। अगर तुम मेरी मदद करने की कोशिश करोगी तो खुद भी मुश्किल में फंस जाओगी। ये सुनकर राधिका ने कहा, अंडरस्को, हमें कोई परवाह नहीं है। हम पूरी तरह से कोशिश करेंगे। तुम बस हमें बताओ कि क्या क्या किया उन्होंने। ये सुनकर रीवा जल्दी से राधिका को अंदर खींचकर दरवाज़ा बंद कर देती है और वहां पर कुछ ही दूर पर खड़ा मेघांश ही देख लेता है और कुछ नहीं कहता। इधर अंदर जाकर रीवा कहती है, अंडरस्को, भाई ने उनकी फैमिली को किडनैप करके रखा है और वह अस्पताल में एडमिट है। उनकी हालत इतनी खराब कर दी है। ऐसा क्यों कर रहा है वह? क्यों मेरे प्यार को नहीं समझता है? क्यों मेरी जिंदगी बर्बाद कर रहा है? पता नहीं। ये सुनकर राधिका ने कहा, अंडरस्को, क्या कुछ पता चला कि उन्होंने कहाँ पर रखा है उनकी फैमिली को? अगर हम उनकी फैमिली को आज़ाद कर दें और तुम्हारी और उनकी शादी करवा दें तो वो लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। बाद में जो होगा हम सह लेंगे। हम जानते हैं कि वो कैसे टॉर्चर करते हैं। ये बोलते हुए राधिका ने गहरी सांस ली और कहा, अंडरस्को, सोचो और बताओ। ये सुनकर रीवा ने कहा, अंडरस्को, हम सोच ही तो रहे हैं, पर मुझे समझ नहीं आ रहा कि उन्होंने कहाँ पर रखा है। पर एक जगह है, इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है।
भाई का टॉर्चर हाउस। एक बार गलती से मैं उनकी गाड़ी के डिग्गी में छुपकर चली गई थी। खेलते खेलते और उनके साथ टॉर्चर हाउस पहुँच गई थी। बहुत ही गंदी जगह है, बहुत ही खतरनाक है। वहाँ पर बहुत बुरी तरीके से वह मार डालते हैं लोगों को। मैं सपनों में भी वहाँ पर नहीं जाना चाहती हूँ कभी भी, पर मुझे लगता है कि वहाँ पर हो सकता है। ये बोलते हुए वह अपने आंसू साफ करती है और राधिका से कहती है, अंडरस्को, ठीक है, तुम यहाँ से हमारे निकालने का इंतजाम करो, क्योंकि हमें छिपाते हुए जाना पड़ सकता है। मेघांश का भी हमें परमिशन नहीं देंगे जाने का, वह तो हमें घर से गार्डन तक जाने का भी परमिशन नहीं देते। ये सुनकर रिवा आंसू साफ करके कहती है, अंडरस्को, वह ऐसे ही है। तुम्हें पता नहीं राधिका, तुम किसके साथ एक रिश्ते में जुड़ गई हो। ये बोलते हुए वह नाक साफ करती है और कहती है, अंडरस्को, ठीक है, मैं इंतजाम करती हूँ, तुम फिक्र मत करो, पर बहुत डर लग रहा है। ये सुनकर राधिका उसके कंधे पर हाथ रख देती है और कहती है, अंडरस्को, डरो मत। ये सुनकर वह कहती है, अंडरस्को, देखो राधिका, अगर सब कुछ बर्बाद हो गया और अगर मुझे शादी करनी पड़ी उससे, तो मैं अपनी जिंदगी खत्म कर लूंगी। मैं झूठ नहीं कह रही, मैं ऐसा कर सकती हूँ। ये सुनकर राधिका गुस्से से कहती है, अंडरस्को, रीवा, तुम इतनी कमजोर कैसे हो सकती हो? तुम हमें समझती थी, हमें बचाते थी गंदे लड़कों से, और अभी तुम ऐसी बातें कर रही हो। पर क्या करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तुम कुछ मत करो, तुम बस इंतजाम करो यहाँ से निकलने का। ये सुनकर रीवा कहती है, अंडरस्को, ठीक है, पर आज नहीं हो सकता है क्योंकि आज हम सबको शॉपिंग पर जाना है और कल भी नहीं हो सकता, शादी के दिन है। ये हो सकता है क्योंकि मैंने पहले थोड़ा इंतजाम करके रखा था यहाँ से भागने का। तो हम भागेंगे नहीं, हम उसी जगह पर जाएंगे और डायरेक्ट उन्हें छुड़वाकर हम शादी कर लेंगे। ये सुनकर राधिका कहती है, अंडरस्को, तो फिर हमें इंतजार करना है। ये बोलते हुए राधिका बाहर चली जाती है और नीचे आ जाती है। देखिए, उसके बच्चे तबाही मचा रहे हैं, उन्होंने काफ़ी कुछ खराब कर दिया है और दादी और परदादा को परेशान करके रखा है। राधिका आज भी वहां पर है और देख रही है। राधिका उन सबको डांटते हुए कहती है, अंडरस्को, यह क्या कर रहे हो आप सब? वह सब एकदम चुप हो जाते हैं और तभी वहां पर सिया हथियार लिए हुए आ जाती है। राधिका उन सबको खेलने के लिए कहती है, अंडरस्को, तो खेलने दो ना। ये सुनकर राधिका कहती है, अंडरस्को, ये तबाही मचा रहे हैं, घर बाहर हर जगह एक ही। ये सुनकर मेघांश के पापा, जो सीढ़ियों से उतर रहे थे, कहते हैं, अंडरस्को, ये भी तो उनका ही घर है। अब क्या घर क्या बाहर में? बताया नहीं राधिका को कि आपका घर है। ये सुनकर मेघांश कहता है, अंडरस्को, नहीं, ये हमारा घर नहीं है, हमारा घर तो दूर है। मेघांश की मम्मी, जो सीढ़ियों से उतर रही थी, अपने हाथों की मुट्ठी बना लेती है और एक गहरी सांस लेती है। उन्हें बहुत बुरा लगा था मेघांश की बातें सुनकर। इधर बच्चे उदासी से कहते हैं, अंडरस्को, ये हमारा घर नहीं है। मेघांश कहता है, अंडरस्को, हाँ, यह आप सबका घर नहीं है, इसे छोड़कर बहुत सारे घर हैं आपके पास।
ये सुनकर सारे बच्चे अपने हाथ उठाकर चिल्लाते हैं और कहते हैं, अंडस्को, तो हमारे पास भी बहुत सारा घर है, इससे भी बड़ा घर है। मेघांश कहता है, अंडस्को, हाँ, इससे भी बहुत बड़ा घर है। बच्चे और भी खुश हो जाते हैं। इधर राधिका मेघांश को इग्नोर करके सीढ़ियों से ऊपर जाने लगती है और मेघा आज भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, हमारे पीछे मत आओ। उसे कुछ नहीं कहती और आगे बढ़ जाती है। राधिका गुस्से से अपने पैरों को पटकती है और कमरे में आ जाती है। वह देखती है कि मेघांश कुछ ढूंढ रहा था। वह इग्नोर करके वॉशरूम चली जाती है। दूसरी तरफ मेघांश की मम्मी कहती है, अंडस्को, अब नहीं रोक सकते हम। हम उसे बता कर ही रहेंगे, उसी दिन बता देना चाहते थे, पर आपकी मम्मी पापा ने होने नहीं दिया। पर अब हम बताएंगे कि हमारी कोई गलती नहीं है, सारी गलती आपकी मम्मी पापा की है। हम सब बताएंगे मेघांश को कि वह हमारा बेटा है। बचपन से उसे हमारा प्यार नसीब नहीं हुआ, सबका नफरत उसे झेलना पड़ा, और कितना झेलेगा मेरा बेटा। ये सुनकर दरवाजे के सामने खड़े दादाजी कहते हैं, अंडस्को, हमने मना किया था, कभी यह बात उन्हें पता नहीं चलनी चाहिए। हम नहीं चाहते कि कभी भी पता चले, क्योंकि अगर पता चलता है तो वह हम सबको छोड़ेगा नहीं। वह हमें और आपको मार डालेगा और किसी एक इंसान के लिए हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। वह गुस्से से कहती है, अंडस्को, क्यों क्यों उस इंसान के लिए हम डरे? हमारा बेटा उससे भी ज़्यादा पावरफुल है, तो हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं उसे इंसान से। ये सुनकर दादाजी कहते हैं, अंडस्को, डरने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि वह कोई आम इंसान नहीं है। आज तक किसी ने उसे नहीं देखा, पर वह अपनी जगह बैठे बैठे ऐसा कुछ कर सकता है कि हम इस दुनिया से ही चले जाएं। ये सुनकर मेघांश की मम्मी कहती है, अंडस्को, पर अब और नहीं। ये हमारे बेटे को जानने का हक है कि हम सब उससे प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा। ये बोलते हुए वह रोने लगती है। दूसरी तरफ मेघांश अपना परफ्यूम लेता है और अपनी गर्दन के पास रखकर खुद के ऊपर थोड़ा स्प्रे करता है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। वैसे भी उसमें से अच्छी खुशबू आती है, पर इस परफ्यूम की वजह से और भी ज़्यादा आ रही थी। राधिका के नाक में भी आती है और वह गहरी सांस लेकर कहती है, अंडस्को, ये उनकी खुशबू है। पर तभी वह अपने आप को देखने से रोक देती है और कहती है, अंडस्को, हमें पहले कुछ करना है। ऐसे हम घर में कैद रहे, कुछ नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमें बाहर जाना है और हम मेघांश से बचते हुए बाहर कैसे जाएंगे, ये समझ नहीं आ रहा है। तो क्या होने वाला है इसके बाद? राधिका बचकर भाग पाएगी यहाँ से, और क्या वह रीवा को उसके प्यार से मिलवा पाएगी, या फिर मेघांश पहले ही सबको मार डालेगा? और क्या कभी मेघांश को सच्चाई पता चलेगा कि उसके मम्मी पापा, उसका परिवार उसके साथ ऐसा बर्ताव करते हैं? जानने के लिए पढ़ते रहिए। राधिका वॉशरूम से निकलती है। सामने देखती है कि मेघांश पेपर पर बैठा हुआ है और कुछ कर रहा है। उसे इग्नोर करके वह दरवाज़ा खोलकर जाने लगती है। तभी उसके कान में मेघांश की ठंडी आवाज़ आती है, underscore, where are you going?
ये सुनकर वह रुक जाती है और कहती है, अंडस्को, आपको क्या? ये बोलकर वह जाने लगती है। मेघांश आकर उसे पकड़ लेता है और कहता है, अंडस्को, कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं। चुपचाप यहाँ पर रहो। यहाँ पर इधर उधर घूमने के लिए लाया नहीं हूँ तुम्हें और कहीं भागने की कोशिश भी मत करना। उसकी बातें सुनकर राधिका गुस्से में रहती है। वह कहती है, अंडस्को, भला हम कहाँ पर भाग जाएँ और हम क्यों भागेंगे? ये बोलकर वह गुस्से से मेघांश को देखती है। मेघांश आज भी गुस्से से उसे देखता है और कहता है, अंडस्को, आप भाग भी सकते हो। आपका कोई यकीन नहीं है। पिछली बार भी हमारे छोटे छोटे बच्चों को छोड़कर भाग गए थे, तो इस बार भी आप ऐसा कर सकते हो। राधिका गुस्से से उसे देखती है और मेघांश उसके करीब आकर उसके सिर को चूमता है। वह अपने सिर को उसके सिर से टिकाकर आंखें बंद कर लेता है और उसके कमर को बहुत टाइटली पकड़ लेता है। राधिका गुस्से से धक्का देकर कहती है, अंडस्को, यह क्या कर रहे हो? आप छोड़ो हमें। ये बोलकर वह उससे दूर जाने की कोशिश करती है। मेघांश उसके कान को धीरे से काटते हुए कहता है, अंडस्को, नहीं नहीं, जाने नहीं देंगे, बहुत हो चुका है। राधिका, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते ये दूरी। आप खुद को क्या समझती हो? आप क्या करोगी? हमसे दूर रहकर हमारे सिवा और कुछ नहीं कर पाओगी। ना तो आप हमारे बिना रह सकती हो, ना हम आपके बिना। चाहे कुछ भी हो जाए, आपको हमारे साथ ही रहना है। ये बोलते हुए मेघांश उसके गाल को चूमता है और फिर उसे अपनी बाहों में उठाकर बिस्तर पर ले जाता है। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, यह क्या कर रहे हो आप? मेघांश उसके बगल में बैठ जाता है और उसके पेट पर हाथ रखता है। वह कहता है, अंडस्को, ज़्यादा चलने की ज़रूरत नहीं है। डॉक्टर ने अभी मना किया है। अभी अभी रिकवर हुई हो आप और अभी से इतना ज़्यादा चलना फिरना हेल्थ के लिए सही नहीं है। ये बोलते हुए मेघांश धीरे धीरे उसके करीब आने लगता है। राधिका डरते हुए कहती है, अंडस्को, अभी बच्चों के पास जाना है। हम बच्चों के पास ही जा रहे थे। ये बोलकर वह मेघांश को धक्का देती है और दरवाज़ा खोलकर कमरे से भाग जाती है। मेघांश बस उसे देखता रह जाता है। एक तक कुछ देर तक दरवाजे को देखने के बाद वह सिगार निकालता है और जलाने लगता है। रात का वक्त, राजावत मेंशन। राधिका सारे बच्चों को खाना खिला देती है और फिर उन सबको कमरे में ले आती है। बच्चों को दूसरा कमरा मिला था। सारे बच्चे एक्साइटेड थे क्योंकि आज वो सब अकेले सोने वाले थे। वो कभी भी अकेले नहीं सोए थे, इसलिए आज काफ़ी खुश भी थे। छोटा वाला बड़े से कहता है, अंडस्को, भैया, आपको पता है हमें कितना ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रहा है। हम अकेले अकेले सोएंगे, मम्मी पापा के बिना। ये कितना ज़्यादा अमेजिंग है। अब कोई हमें डरपोक भी नहीं कहेगा और बच्चा भी नहीं कहेगा। ये बोलते हुए वो सब अंदर आ जाते हैं। उन्हें अलग अलग बेड मिले थे। वो सब अपने अपने बेड में चले जाते हैं और छोटा वाला अपने बेड को देखकर खुश हो जाता है, जो कि काफ़ी प्यारा था। उस पर एक बड़ा सा पांडा रखा था। वह उसे गले लगाकर कहता है, अंडस्को, ये कितना प्यारा है। ये सिर्फ मेरा पांडा है, मेरे से किसी को नहीं दूंगा।
ये बोलते हुए वह उसे गले लगा लेता है और खेलने लगता है। तभी कमरे में राधिका और मेघांश आते हैं। राधिका पूछती है, अंडस्को, आप सब अकेले रह पाओगे ना? सारे बच्चे मुस्कुराते हुए कहते हैं, अंडस्को, हाँ, हम रह लेंगे। राधिका थोड़ी सी मुस्कुराती है और उन सबके सिर को चूम कर अच्छे से उन्हें ब्लैंकेट से ढक देती है, लाइट ऑफ कर देती है और चली जाती है मेघांश के साथ। कुछ देर बाद राधिका कमरे में चली जाती है और मेघांश किसी और कमरे में आकर राधिका वॉशरूम चली जाती है नहाने के लिए। नहाने के बाद वह अपने कपड़े ढूँढने लगती है, पर उसे याद आता है कि वह कपड़े लाना ही भूल गई। वह थोड़ी परेशान हो जाती है और चारों ओर देखती है। वहां पर टोवेल भी नहीं था। उसे समझ नहीं आता कि इतना बड़ा घर, इतनी आलीशान चीजें, लेकिन यहाँ टोवेल ही नहीं है। ये सोचते हुए वह अपने बालों को सुखाती है, पर कुछ मिलता ही नहीं। तभी उसका ध्यान एक वाइट शर्ट पर जाता है। वह जाकर देखती है कि यह काफी बड़ा था। मेघांश ने कुछ देर पहले ही इसे पहना था और अब उतार कर यहाँ पर रख दिया था। राधिका गहरी सांस लेकर उसे पहन लेती है। वह काफी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। उसे पहनकर उसके लंबे बाल उसकी कमर से भी नीचे लहरा रहे थे और वाइट शर्ट उसके घुटनों तक था और करीने से थोड़े लटक रहे थे। वह उसे ठीक करती है और धीरे कदमों से बाहर आने लगती है, पर उससे पहले चारों ओर देख लेती है कि मेघांश है कि नहीं। उसके बाद वह बाहर आती है और सामने मेघांश को देखती है। मेघांश बस उसे देखता है। उसने लाइफ में पहली बार शादी के कपड़े में राधिका को देखा था, साड़ी और लहंगे के अलावा। उसने राधिका को कभी भी ऐसे कपड़ों में नहीं देखा था। राधिका की खूबसूरत, गोरी, चमकदार टांगे देखने में मन कर रहा था कि जाकर उसे छू ले अपने हाथों से। मेघांश के दिल में ही आता है। वह राधिका की तरफ बढ़ने लगता है। राधिका घबराते हुए कहती है, अंडस्को, आप क्या कर रहे हो? छोड़ो। ये सुनकर मेघांश उसे सिर से लेकर पैर तक देखता है और कहता है, अंडस्को, यह मेरे कपड़े हैं, उतारो। राधिका कहती है, अंडस्को, हम कैसे उतार सकते हैं? आपको थोड़ा शर्म नहीं आती? ऐसा बोलते हुए हम बिल्कुल भी नहीं उतार सकते हैं, आप जाए यहाँ से। राधिका गुस्से से उसे देखती है और वह भी गुस्से से कहता है, अंडस्को, अभी कपड़े उतारो वरना हम उतरवाएंगे। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, उतारने ही तो जा रहे हैं। ये सुनकर मेघांश कहता है, अंडस्को, हमारे सामने उतारो क्योंकि ये हमारे कपड़े हैं, हम नहीं चाहते कि वह गंदा हो जाए। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, हम गंदा नहीं करेंगे। मेघांश नहीं मानता और खुद उसके करीब आकर एक झटके में उसकी शर्ट के बटन खोलने लगता है। राधिका की क्लीवोज दिखने लगती है। राधिका अपने सीने पर हाथ रख देती है और कहती है, अंडस्को, यह आप क्या कर रहे हो?
मेघांश उसके सीने को देखता है और कहता है, अंडस्को, ये सब हमने देखा है। आफ्टर ऑल, हम हर रोज देखते हैं। ये बोलकर वह उसके सीने को देखने लगता है। राधिका गुस्से से उसे धक्का देती है और कहती है, अंडस्को, छोड़िए, आप बहुत ही बदतमीज हैं। ये बोलकर वह जाने लगती है। मेघांश अपने शर्ट को गुस्से से खींच लेता है और राधिका को आंखें बंद कर लेती है। वह पूरी तरह से नग्न है। मेघांश के सामने और राधिका को देख रहा था। मेघांश खुद को रोक नहीं पाता। उसके अंदर का हैवान अब बाहर आ चुका था। नेहा राजपूत को रोक नहीं पाता। वह राधिका को दीवार के साथ पाटकर उसके सीने पर अपने होंठ रख देता है और उसके सीने को चूमने लगता है। राधिका अभी अभी नहा कर आई थी, इस वजह से उसके बॉडी से एक अलग ही खुशबू आ रही थी। योजक चिन्ह योजक चिन्ह योजक चिन्ह, जिसे इनहेल करके मेघांश और भी ज्यादा पागल हो रहा था। वह खुद को रोक ही नहीं पा रहा था। उसने राधिका को अपने बाहों में उठाकर बिस्तर पर ले जाकर फेंक दिया और खुद उसके ऊपर आ गया। राधिका बेवफा होकर आंखें बंद कर लेती है और तभी उसे अपने शरीर में दर्द महसूस होता है। वह दर्द के साथ एक गहरी सांस लेती है और कहती है, अंडस्को, बस करिए। ये सुनकर मेघांश अपनी इंटेंस आवाज में कहता है, अंडस्को, बिल्कुल नहीं। You are my wife, so मैं ऐसा कर सकता हूँ। ये बोलते हुए वह पूरी तरह से उसके लोअर बॉडी में इंटर कर जाता है। राधिका रात भर आंखें बंद किए रहती है और कुछ देर बाद उसकी आहें पूरे कमरे में गूंज रही थी। कुछ घंटे बाद मेघांश अभी भी राधिका को नहीं छोड़ रहा था और राधिका भी उसे महसूस कर रही थी। वो दोनों एक दूसरे में डूबे हुए थे कि तभी दरवाज़ा धीरे से खुल जाता है और एक छोटा हाथ दिखाई देने लगता है। और कोई नहीं, छोटा वाला था। वह अपनी आंखों को मसलते हुए दरवाज़ा खोलकर अंदर आ जाता है। वह भी नींद में था और उसकी आंखें बंद थीं। वह किसी ज़ॉम्बी की तरह चलते हुए बिस्तर के पास आ जाता है। कुछ आहट सुनकर मेघांश ने राधिका से ध्यान हटाकर साइड में देखा तो उसका छोटा बेटा आ गया था। वह जल्दी से राधिका के ऊपर से हट जाता है और राधिका भी जल्दी जल्दी खुद को ठीक कर लेती है और हड़बड़ाते हुए कहती है, अंडस्को, ये यहाँ पर आ गए। ये बोलकर राधिका उसे गोद में उठा लेती है और कहती है, अंडस्को, बच्चा, आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? वह कुछ कहता नहीं, क्योंकि वह सो चुका था। वह राधिका के सीने पर सिर रखकर अब सो रहा था। राधिका मन में सोचती है, शायद डर गया होगा। ये सोचकर उसने उसे अच्छे से बिस्तर पर सुला दिया और खुद भी लेट गई। उसकी पीठ पर थपकी देने लगी। उधर मेघांश वॉशरूम से बाहर आता है और राधिका और अपने छोटे बेटे को देखता है। वह कमरे से बाहर चला जाता है। राधिका गुस्से से कहती है, अंडस्को, रुकिए, इतनी रात को आप कहाँ जा रहे हो? मेघांश अपने रिस्ट वॉच को देखते हुए कहता है, अंडस्को, जरूरी काम से बाहर।
ये सुनकर राधिका कहती है, अंडरस्को, नहीं, मत जाए। ये बोलकर वह उठ जाती है और पास से टोवेल लेकर अपने सीने तक लपेट लेती है। वह मेघांश के करीब जाकर कहती है, अंडरस्को, चुपचाप सोइए। बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, इतनी रात को। मेघांश ने गहरी नज़र से उसे देखा और ज़बरदस्ती खुद को दूर करके दरवाज़ा खोलकर चला जाता है। राधिका उसे गुस्से से देखती है। कुछ देर बाद वह अपने बच्चों को सुलाने के बाद उठकर बाहर आ जाती है। मन में सोचती है, यही जाने का सही वक्त है, अभी नहीं तो कभी नहीं। ये सोचकर वह बाहर आ जाती है और मेघांश को देखती है। वह अपने कार के पास खड़ा था और किसी से बात कर रहा था। राधिका चुपके से जाकर उसके गाड़ी के डिक्की में बैठ जाती है। मेघांश बात करने के बाद गाड़ी में बैठ जाता है और वहां से निकल पड़ता है। इसके बाद गाड़ी हवेली के बाहर आकर रुकती है। हवेली बाहर से दिखने में काफी डरावनी थी। राधिका उसे देखकर सोचती है, अंडरस्को, ये सब क्या है? ये यहाँ पर क्यों आए हैं? हमें कभी यहाँ पर नहीं लाए। इस जगह के बारे में हमें नहीं पता। ये सोचकर वह धीरे धीरे छुपाते छुपाते मेघांश के पीछे पीछे अंदर चली जाती है। अंदर पहुंचकर नज़ारा देखकर उसकी आत्मा जैसे उसके शरीर से बाहर आ गई। सामने इतना डरावना माहौल था, कुछ आदमी किसी को मार रहे थे और सबसे बड़ी बात, मेघांश किसी राजा की तरह बैठकर यह सब देख रहा था, रेड वाइन पीते हुए, जैसे कि यह कितना अच्छा नज़ारा है। तभी वहां एक लड़की आती है जो काफी शॉर्ट कपड़े पहने हुए थी। वह जाकर मेघांश की गोद में बैठ जाती है और मेघांश उसकी कमर पर हाथ रखता है। इससे राधिका को सबसे ज्यादा बुरा लगा और उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। वह लड़की सड़क की आवाज में कहती है, अंडरस्को बेबी, क्या हर रात ऐसे देर करके आते हो? जल्दी नहीं आ सकते? तुम्हारा इंतजार करती हूँ मैं हर रात। मैं तुम्हारी बाहों में सोना चाहती हूँ, तुम्हें पता है ना। उसे अपनी ठंडी आंखों से देखते हुए मेघांश ने अगले ही पल उसका गला पकड़कर उसे नीचे फेंक दिया और उसके गले पर अपना पैर रखकर कहा, अंडरस्को, मार डालो इसे। ये सब देखकर राधिका को दिल में सुकून मिला कि मेघांश अट्रैक्ट नहीं हुआ और उसे मार डालेगा। अगले ही पल लड़की को बेदर्दी से मार दिया जाता है। ये सब देखकर राधिका हैरान रह गई। उसे यकीन नहीं हुआ कि उसका पति ऐसा भी कर सकता है। उसने जान लिया कि उसका पति खतरनाक आदमी है, पर इतना ज्यादा खतरनाक उसे पता नहीं था। वह डरते हुए मेघांश को देखती है और मन में सोचती है, अंडरस्को, क्या यहाँ पर रीवा के बॉयफ्रेंड के माँ बाप को छुपा कर रखा है? ये सोचते हुए राधिका ने एक नज़र में मेघांश को देखा और जल्दी से दूसरे साइड से अंदर चली जाती है। सारे कमरे धीरे धीरे खोलकर चेक करने लगती है कि कहाँ पर है वो सब। उसे किसी भी कमरे में कोई नहीं मिलता। वह निराश हो जाती है और सोचती है, अंडरस्को, यहाँ पर तो कोई नहीं है, अब क्या होगा? ये सोचते हुए वह नीचे बैठ जाती है और फिर से मन में आता है, अंडरस्को, इतनी दूर जाकर ऐसे नहीं मान सकते हैं। हमें ढूंढना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, हम ढूंढ के रहेंगे।
क्या होने वाला है इसके बाद? राधिका जो करने आई है, वह कर पाएगी या फिर मेघांश उसे पकड़ लेगा? क्या राधिका बचकर यहाँ से भाग पाएगी बिना मेघांश के नजरों में आए? क्या होगा जब मेघांश राधिका को पकड़ लेगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। क्या होने वाला है इसके बाद? राधिका जो करने आई है, वह कर पाएगी या फिर मेघांश उसे पकड़ लेगा? क्या राधिका बचकर यहाँ से भाग पाएगी बिना मेघांश के नजरों में आए? क्या होगा जब मेघांश राधिका को पकड़ लेगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। क्या होने वाला है इसके बाद? राधिका जो करने आई है, वह कर पाएगी या फिर मेघांश उसे पकड़ लेगा? क्या राधिका बचकर यहाँ से भाग पाएगी बिना मेघांश के नजरों में आए? क्या होगा जब मेघांश राधिका को पकड़ लेगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। राधिका बैठे बैठे सो रही थी कि अचानक उसे कुछ महसूस हुआ। उसने जल्दी से उठकर दीवार के पीछे छुपकर देखा। मेघांश अपने हाथ में बड़ा सा चाबुक लेकर आगे बढ़ रहा था, जैसे कि किसी को पीटने के लिए वह बेताब हो। राधिका को काफी डर लग रहा था। वह समझ गई कि यहाँ ज्यादा देर तक रहना उसके लिए खतरनाक हो सकता है। अपने पति की यह सच्चाई जानकर उसे बहुत बुरा लग रहा था। उसने अपने आंसू पोंछे और जल्दी जल्दी बाहर आने की कोशिश की, लेकिन बॉडीगार्ड्स की वजह से वह समझ नहीं पा रही थी कि वह कैसे निकल पाएगी। डरते डरते उसने आसपास देखा, लेकिन बॉडीगार्ड्स वहां से हटते नहीं थे। काफी देर बीत जाने के बाद, तकरीबन दो घंटे बाद, बॉडीगार्ड्स वहां से चले गए। राधिका को समझ नहीं आया कि वह कहाँ से निकले। तभी उसने एक खिड़की देखी। उसने जल्दी से वहां जाकर धीरे से खिड़की खोली और नीचे कूद गई। इससे उसके पैरों में काफी चोट लगी और खून भी निकलने लगा। दर्द के साथ वह गाड़ी के पास आए और धीरे से डिक्की में घुस गई। मेघांश गाड़ी स्टार्ट करके वहां से निकल गया। उसके चेहरे और हाथ पर काफी सारा खून लगा था। कुछ ही घंटे में वह घर पहुंच गया। घर पहुंचकर उसने नाइट गार्ड उतारकर एक ओर बढ़ाया और राधिका ने जल्दी से गाड़ी के डिक्की से बाहर निकलकर धीमे कदमों से उसके पीछे पीछे आगे बढ़ी। कमरे तक पहुंचकर वह बच्चों के कमरे में चली गई, क्योंकि उसे पकड़ा नहीं जाना था। कुछ देर बाद मेघांश अचानक बच्चों के कमरे में आ गया। उसने छोटे बेटे को बिस्तर पर सुला दिया और राधिका के करीब गया। राधिका अपने बड़े बेटे को पकड़े हुए सोने का नाटक कर रही थी। मेघांश ने उसके कमर को कस लिया और धीरे से उसके बगल में लेट गया। उसने उसे अपनी बाहों में भर लिया। राधिका डर से अपने कपड़ों को कसकर पकड़ रही थी। मेघांश धीरे धीरे उसके दांतों के नीचे अपने दांत पिसते हुए कहता है, अंडरस्को, हमें पता है आप हमारे साथ गई थी, आपने सब कुछ देखा है। ये सुनकर मेघांश अजीब तरीके से मुस्कुराया और फिर राधिका के साड़ी के नीचे से उसके पैरों को छूते हुए उसकी लोअर बॉडी पर हाथ रखता है।
राधिका अब और सहन नहीं कर पाती। उसने उसका हाथ दूर हटा दिया, क्योंकि उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि मेघांश उसे इस तरह टच करे, खासकर जब उसके हाथ खून से सने हुए थे। उसने पहले भी मेघांश को देखा था, लेकिन आज जो उसने देखा, वह सबसे ज़्यादा क्रूर था। वह कैसे लड़कों और लड़कियों को मार रहा था, ये देखकर राधिका गहरी सांस लेने लगी। मेघांश अपना एक और हाथ उसके सीने पर रखता है और धीरे धीरे उसे मसलने लगता है। उसके कान में कहता है, अंडस्को, हमें पता है, आप ड्रामा करना बंद करिए। और हमें ये भी पता है कि आप सो नहीं रही हैं। आप कुछ अलग समझने की कोशिश मत करें। ये बोलते हुए मेघांश उसके और करीब आ जाता है और कहता है, underscore, bad punishment is always ready for you. ये बोलकर वह राधिका को अपनी बाहों में उठा लेता है। राधिका ने आंखें खोलकर उसे दूर हटने को कहा और कहा, अंडस्को, यह आप कैसी बात कर रहे हैं? बच्चों को अकेला छोड़कर हम नहीं जाएंगे। उसे बच्चों को छोड़कर जाने से काफ़ी डर लग रहा था। उसे ऐसा लग रहा था कि अगर वह बच्चों के साथ रहेगी तो सेफ रहेगी, वरना मेघांश कुछ भी कर सकता है। इस सोच के साथ उसने उसे दूर हटाने की कोशिश की, लेकिन वह ऐसा कर नहीं पाई। मेघांश ने बुरी तरह से उसे पकड़ रखा था। वह उसे अपने कमरे में ले आया, दरवाज़ा बंद कर दिया और बिस्तर पर फेंक दिया। खुद उसके ऊपर चढ़ गया और उसके दोनों हाथों को पकड़कर कहा, अंडस्को, आपकी हिम्मत भी कैसे हुई हमारे साथ जाने की? आपको पता भी है हमें कितना गुस्सा आया था, कैसे हमने खुद को कंट्रोल किया। ये सुनकर राधिका गुस्से से बोली, अंडस्को, तो फिर आपने लड़की को हमारी वजह से मार डाला ताकि हमें देखकर तसल्ली हो जाए। दूसरी लड़कियों के पास नहीं जाते, आप सच में बहुत घटिया हैं। हमें पता नहीं था कि आप इतनी घटिया हरकतें करेंगे। ये बोलते हुए वह रोने लगी। मेघांश ने आंखें छोटी करके उसे देखा, क्योंकि राधिका के अलावा उसने किसी लड़की को नज़र उठाकर नहीं देखा था और ये लड़की कैसी अजीबोगरीब बात कर रही थी। ये सुनकर मेघांश ने दांत खींचते हुए कहा, अंडस्को, ऐसे अजीबोगरीब बातें करना बंद करिए। आज से पहले हम किसी भी लड़की के पास नहीं गए और हम जाना भी नहीं चाहते। हमें बस आपसे मतलब है, हमें बस आप चाहिए और कोई नहीं। और आप ऐसा सोच भी कैसे सकती हैं कि हम आपके अलावा किसी और लड़की के पास जाएंगे। ये बोलते हुए मेघांश ने उसके गाल को थपथपाया और राधिका बस रोती रही। इसे देखकर मेघांश ने उसे अपनी बाहों में भर लिया और उसकी पीठ को थपकी देने लगा। राधिका धीरे धीरे सो गई। अगले दिन सुबह राधिका उठने की कोशिश करती है लेकिन उठ नहीं पाती, क्योंकि मेघांश ने मजबूती से उसे अपनी बाहों में पकड़ रखा है। उसे अनकंफर्टेबल महसूस हो रहा था। उसने आंखें बंद कर ली और गहरी सांस लेते हुए कहा, अंडस्को, छोड़िए, अच्छा नहीं लग रहा है। हमें दम घुट रहा है। हमें उठकर बच्चों के पास जाना है, शायद बच्चे अब तक उठ चुके होंगे। ये बोलकर राधिका ने नाकाम कोशिश की उसे दूर हटाने की, लेकिन वह छोड़ नहीं रहा था। राधिका परेशान हो गई और कहने लगी, अंडस्को, छोड़िए ना, आपको छोड़ना है।
फिर वह जल्दी से उठकर वॉशरूम चली गई। मेघांश भी उसके पीछे पीछे आया, बेल्ट खोलते हुए। राधिका ने उसे देखा और कहा, अंडरस्को, बस करिए, आपका रोज का है, अच्छा नहीं लगता हमें। मेघांश ने उसके गाल पर हाथ रखकर कहा, अंडरस्को, हम अभी आपको चाहते हैं। कुछ एक घंटे बाद दरवाज़ा खुलता है और मेघांश बाहर आता है, बालों को टोवेल से पोंछते हुए। राधिका उसके पीछे पीछे थी। राधिका धीमे कदमों से बाहर आई। उसके पैरों पर और शरीर पर कुछ निशान थे। साफ पता चल रहा था कि मेघांश ने उसके साथ क्या किया है। कुछ देर बाद राधिका जैसे तैसे तैयार होकर बच्चों के कमरे में आ जाती है और देखती है कि सभी बच्चे पहले ही उठ चुके थे और खेल रहे थे। उसने उन्हें अच्छे से नहलाया और कपड़े पहनाकर नाश्ते के लिए ले आई। सभी नाश्ते के टेबल पर बैठे हुए थे। राधिका बच्चों को लेकर चली गई और मेघांश भी आ गया। उसने हेड वाली चेयर पर बैठा, जहां कल दादाजी बैठते थे, लेकिन आज मेघांश था। राधिका थोड़ी हैरान थी और दादाजी ने भी कुछ नहीं कहा। कुछ देर बाद नाश्ता करवाने के बाद राधिका खुद भी नाश्ता कर लेती है। इधर सिया धीमे कदमों से उतर रही थी कि अचानक उसका पैर फिसल गया। वह गिरने ही वाली थी कि रिदांश ने जाकर उसे थाम लिया और दांत पीसते हुए कहा, अंडरस्को क्या देखकर नहीं चल सकती, इतनी कमजोर हो गई हो, अगर मेरे बच्चे को कुछ होता तो मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं छोड़ता, बेवकूफ़ लड़की। ये कहकर उसने अपने बेटे का हाथ पकड़ लिया और सिया को सहारा देते हुए नीचे उतरने में मदद की। सिया धीरे धीरे अपनी कुर्सी पर आकर बैठ गई और पहले अपने बच्चों को नाश्ता करवाया, फिर खुद भी नाश्ता कर लिया। नाश्ते के बाद राधिका सारे बच्चों को लेकर गार्डन में आ गई। सभी अपने रोजमर्रा के काम में लग गए। कल हल्दी होना था, इसलिए आज से ही तैयारी शुरू हो गई थी। जैसे जैसे दिन करीब आ रहा था, राधिका की बेचैनी बढ़ रही थी। राधिका को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि वह कैसे ये सब संभाले। कुछ तो प्लान बनाना ही था, क्योंकि कल वाला प्लान पूरी तरह से फ्लॉप हो चुका था। ऊपर से मेघांश ने उसे पूरी तरह से बैड पनिशमेंट दिया था, जिसकी वजह से उसकी लोअर बॉडी में भी दर्द हो रहा था। और वह कुछ भी करे, मेघांश को तो बस यही सजा के अलावा कुछ सोचता ही नहीं था। या यूं कहो तो उसे बहाना मिल जाता था अपना हवस पूरी करने का। ये सोचकर राधिका गुस्से से सोफे पर बैठ गई और उसका छोटा बेटा भागते हुए जाकर उसकी गोद में बैठ गया और कहने लगा, अंडरस्को मम्मी, मुझे कुछ खाना है। ये सुनकर राधिका ने पूछा, अंडरस्को आपको क्या खाना है? वह बस यही कहता रहा, अंडरस्को बस कुछ खाना है। राधिका उसे अपनी बाहों में उठा लेती है और उसे लेकर अंदर चली जाती है। वह कुछ ढूंढने लगती है। तभी उसके दिमाग में आता है कि वह अपने बच्चों के लिए पास्ता बनाए।
वह किचन में जाकर पास्ता बना लेती है और अपने बेटे को खिलाने लगती है। असल में नाश्ते में जो बनाया था वह छोटे बेटे को बिल्कुल पसंद नहीं आया था और उसे बस पास्ता ज़्यादा पसंद था, इसलिए उसने तब ज़्यादा कुछ खाया नहीं था और बस एक वाइट खाकर ही छोड़ दिया था। अब उसे भूख लग गई थी। राधिका उसे पास्ता बनाकर खिला रही थी कि मेघांश आ जाता है और पूछता है, अंडरस्को क्या हुआ ऐसे? राधिका जवाब देती है, अंडरस्को इसे पास्ता खाना था, इसलिए पास्ता बनाकर खिला रही हूँ। प्रिया सुनकर मेघांश उसके कान में धीरे से कहता है, अंडरस्को हमें बाहर जाना है, जल्दी से उसे खिला दीजिए। ये सुनकर राधिका कहती है, अंडरस्को नहीं, मुझे नहीं जाना, आप खुद चले जाए। ये बोलते हुए वह अपने छोटे बेटे को गोद में उठा लेती है और पास्ता का प्लेट हाथ में लेकर एक नौकरानी से जूस का ग्लास लाने को कहती है। फिर वह बच्चों को लेकर गार्डन में आ जाती है और वहां बैठकर उसे खिलाने लगती है। दूसरी तरफ मेघांश अपनी मम्मी को देख रहा था। वो ये सब देख रही थी और उन्हें राधिका पर काफ़ी गुस्सा आ रहा था। वह राधिका को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। अभी भी राधिका को इस परिवार में कोई भी पसंद नहीं करता था, ये राधिका को अच्छे से पता था, इसलिए वह आज भी उसे छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। उसे पता था कि उसकी गैरमौजूदगी में ये लोग कुछ भी कर सकते हैं। राधिका के साथ पिछली बार जो किया था उसे वह अच्छे से याद है। मेघांश को समझ नहीं आता कि परिवार वालों को उससे क्या दुश्मनी है, उसके बीवी बच्चों को क्यों परेशान करते हैं। अगर उसका बस चले तो वह इस घर में ना आए, लेकिन एक मजबूरी की वजह से उसे आना पड़ता है। वह जल्द से जल्द अपनी बहन की शादी करवा कर उसे यहाँ से निकालना चाहता है। वह बस यही चाहता है कि उसकी बहन खुश रहे। अरे, वह दिखता नहीं था, लेकिन वह अपनी बहन से प्यार करता है और वह नहीं चाहता कि कोई ऐसे लड़के के पास उसकी बहन जाए जो उसका ख्याल भी नहीं रख सकता। जो खुद का ख्याल नहीं रख सकता वह उसकी बहन का क्या ख्याल रखेगा। इसलिए मेघांश रीवा की शादी देवांश से नहीं बल्कि अपने बिजनेस पार्टनर से करवा रहा है। वह उसे अच्छे से जानता है और जानता है कि वह उसकी बहन का ख्याल अच्छे से रख लेगा। मेघांश जो भी करता है उसकी एक वजह होती है, वह यूं ही कुछ काम नहीं कर देता। भले वह दिखता नहीं था, लेकिन वह अपने परिवार से बचपन से ही प्यार करता है। भले ही वह कितना भी कहे, लेकिन वह नफरत करे पर चाह कर भी नफरत नहीं कर पाता। उसे भी तो प्यार चाहिए जो प्यार से कभी मिला ही नहीं। और शायद राधिका भी मजबूरी की वजह से उसके साथ है। उसने तो उम्मीद छोड़ दी है कि सच्चा प्यार कभी मिल पाएगा। ये सब सोचते हुए मेघांश गाड़ी लेकर वहां से निकल जाता है। कुछ देर बाद मेघांश अपने ऑफिस में पहुंच जाता है। ऑफिस पहुंचकर वह एक मीटिंग अटेंड करता है जो काफ़ी ज़रूरी थी और फिर घर के लिए निकल पड़ता है।
दूसरी तरफ राधिका अपने बच्चों को लेकर बाहर गार्डन में बैठी थी कि दादी वहां आकर गुस्से से कहती है, अंडरस्को, आप घर की बड़ी बहू हो और आपको रसोई में होना चाहिए। हमारे घर में बहू यही खाना बनाते हैं, आपको खाना बनाना चाहिए सबके लिए। ये सुनकर राधिका घबराते हुए कहती है, अंडरस्को, जी दादी। वह अपने छोटे बेटे को सोफे पर बिठा देती है और जाने लगती है, लेकिन बेटा अपनी मम्मी को पकड़ लेता है और कहता है, अंडरस्को, नहीं, मम्मी नहीं जाएगी। ये सुनकर दादी गुस्से से उसे देखती है और कहती है, अंडरस्को, हटिए यहाँ से। ये सुनकर बेटा गुस्से से कहता है, अंडरस्को, नहीं, हम नहीं जाएंगे। ये बोलकर वह राधिका को गले लगा लेता है और राधिका उसे देखने लगती है। कुछ देर बाद राधिका जल्दी जल्दी किचन में चली जाती है और सभी लोगों के लिए खाना बनाने लगती है। उसे नहीं समझ आ रहा था कि दादी ने ऐसा क्यों कहा। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे सबके लिए खाना बनाना क्यों पड़ा। ऊपर से उसे काफ़ी कमजोरी भी महसूस हो रही थी। मेघांश की वजह से ही ऐसा हो रहा था और उसने अच्छे से नाश्ता भी नहीं किया था, क्योंकि उसके छोटे बेटे ने तब नाश्ता नहीं किया था और वह कैसे खा सकती थी बेटे को भूखा देखकर। राधिका जल्दी जल्दी खाना बनाने लगती है, क्योंकि उसके पास ज़्यादा वक्त नहीं था और खाना बहुत सारा बनाना था। राधिका अकेले कैसे करती, ये समझ नहीं आ रहा था। उसे हेल्प के लिए किसी की ज़रूरत थी। इतने लोगों का खाना अकेले नहीं बना सकती थी। तब तो उसके बच्चे भी मदद करते थे, लेकिन अब वह एकदम अकेली थी। उसने तब कर लिया था, लेकिन अब उसकी तबीयत भी सही नहीं थी। उसका सिर घूम रहा था बार बार। क्या होने वाला है इसके बाद? क्या होगा जब मेघांश को इस बार में पता चलेगा? वह क्या करेगा दादी के साथ? और क्या है इस नफरत की वजह? क्या अब मेघांश अपनी बहन की शादी करवा पाएगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। क्या होने वाला है इसके बाद? क्या होगा जब मेघांश को इस बार में पता चलेगा? वह क्या करेगा दादी के साथ? और क्या है इस नफरत की वजह? क्या अब मेघांश अपनी बहन की शादी करवा पाएगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। राधिका ने सारा खाना बना लिया था, लेकिन उसका सिर इतनी तेजी से घूम रहा था कि उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या करें। खाना बनाने के बाद उसने सीढ़ियों से ऊपर देखा। दूसरी तरफ मेघांश की चाची, जो राधिका को ऊपर जाते हुए देख रही थी, गुस्से से सोच रही थी, अंडरस्को, ये लड़की खुद को क्या समझती है? इसका स्टैंडर्ड देखो, और अब यह महारानी बन रही है। मुझे नफरत है गरीब लड़कियों से। ये सोचकर वह गुस्से के साथ राधिका के करीब आने लगी। राधिका को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसका सिर घूम रहा था। चाची जानबूझकर राधिका के पैर पर जोर से पैर मार देती हैं, जिससे राधिका का सिर बहुत जोर से घूम जाता है और वह सीढ़ियों से नीचे गिर जाती है। कुछ ही देर में सारे परिवार वाले वहां इकट्ठे हो चुके थे और बच्चे डर से रोने लगे थे। राधिका जहां गिरी थी, वहां उसके पैरों के नीचे से खून निकल रहा था और उसके सिर से भी खून निकल रहा था। पूरी तरह से उसे चोट लगी थी। मेघांश का ऑफिस। मेघांश को खून देखकर गुस्सा आ गया और उसने फोन उठाया। रिसीव करते ही उसने जो सुना, उससे उसका रुख बदल गया।
वह जल्दी से बाहर जाकर गाड़ी में बैठ गया और अस्पताल के बाहर रुक गया। वह तेजी से अंदर दौड़ता है और डॉक्टर की टीम को देखकर गुस्से से पूछता है, अंडरस्को क्या हुआ? राधिका को क्या हुआ? डॉक्टर थोड़े घबरा गए और एक लेडी डॉक्टर डरते हुए कहती है, अंडरस्को मिस्टर मेघांश, आपकी वाइफ ठीक है, लेकिन उनका मिसकैरेज हो चुका है और उन्हें काफ़ी चोटें आई हैं। मेघांश को बहुत गुस्सा और दुख होता है कि उसने अपने बच्चों को खो दिया है, लेकिन वह इसका इजहार नहीं करता। वह सीधे वार्ड का दरवाज़ा खोलकर अंदर चला जाता है और देखता है कि राधिका बेहोश और बेजान सी हॉस्पिटल बेड पर लेटी हुई थी। उसके हाथ में सलाइन लगी थी और मुंह पर ऑक्सीजन मास्क था। वह पास जाकर उसे गले लगाता है और उसके सीने पर सिर रखता है। गहरी सांस लेते हुए उसने उसके मासूम चेहरे को देखा। तभी उसके दिमाग में अपने बच्चों के बारे में ख्याल आता है। वह बाहर आता है और किसी को कॉल करता है। कॉल करने के साथ ही एक आदमी सारे बच्चों को लेकर उसके पास आ जाता है, लेकिन हैरानी की बात यह थी कि परिवार में कोई भी देखने के लिए नहीं आया और न ही राधिका को अस्पताल कौन लाया था। वह ये सब सोच ही रहा था कि रिदांश और सिया वहां आ जाते हैं। रिदांश राधिका को अस्पताल लाया था। वह रिदांश को देखकर चेहरा दूसरी ओर कर लेता है और कहता है, अंडरस्को तुमने मेरी मदद क्यों की? रिदांश मुस्कुराते हुए उसके पास आता है और कंधे पर हाथ रखकर कहता है, अंडरस्को कम ऑन ब्रो, तू मेरा प्यारा भाई है, बड़ा भाई तेरे लिए तो इतना कर ही सकता हूँ। वह मेरी एक मोहब्बत जो तेरी है, तू मेरा भाई है, यह एहसान कभी मत भूलना, और जब समय आएगा मैं खुद भी एहसान चुकाऊंगा। बोलते हुए वह मुस्कुराता है और मेघांश उसे एक नज़र देखता है और कहता है, अंडरस्को बच्चों का और उसका ख्याल रखना। ये बोलकर वह बाहर चला जाता है। रिदांश हैरानी से कहता है, अंडरस्को ब्रो कहाँ जा रहा है तू? वह कुछ बताता ही नहीं और वहां से चला जाता है। कुछ ही देर में वह राजावत मेंशन के बाहर गाड़ी रोकता है और गुस्से के साथ अंदर चला जाता है। अंदर जाकर उसने देखा कि कोई भी वहां नहीं था, लेकिन जहां राधिका गिरी थी वहां अब भी बहुत ज्यादा खून गिरा हुआ था और नौकर उसे साफ करने के लिए आ रहे थे। वह गुस्से में ऊपर चला जाता है। लाइफ में पहली बार खून देखकर उसे बहुत डर लगा था। ऊपर जाकर वह अपने दादाजी के कमरे में चला जाता है, जो काफी बड़ा था, और वहां उसके मम्मी पापा और बाकी सब थे। उन्हें देखकर वह गुस्से से चिल्लाकर कहता है, अंडरस्को आप सबकी हिम्मत भी कैसे हुई मेरे प्यार को इस हालात तक पहुंचाने की? आप सबको पता है ना हम क्या कर सकते हैं। हमारा एक इशारा और आप सब इस दुनिया से गायब हो जाएंगे। दादाजी और दादी जी काफ़ी डर गए थे, इसलिए वो सामने नहीं आए थे, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर मेघांश ने उन्हें सामने देखा तो शायद वह उन्हें वहीं पर मार डाले।
मेघांश अपने मम्मी पापा के सामने आ जाता है और गुस्से से कहता है, अंडस्को, क्यों? क्यों इतना नफरत है मुझसे और मेरी राधिका से? दुनिया में वो एक ही है जो मुझे सुकून देती है, मुझे समझती है, मुझसे प्यार करती है। आपको उससे भी प्रॉब्लम है। क्यों मैं प्यार के लिए तरसता हूँ? बचपन से क्यों मुझे प्यार नहीं मिला? मैं भी डिजर्व करता हूँ प्यार। क्यों मेरे साथ ऐसा होता है? किस बात का नफरत है? किस लिए आप सब ऐसा करते हो? आज जवाब चाहिए मुझे। ये बोलते हुए वह गुस्से से अपने मम्मी पापा को देखता है और उसके पापा बिना एक्सप्रेशन से दादाजी को देखते हैं और कहते हैं, अंडस्को, आप ही बताए, क्योंकि हमने हमारा काम किया। आपने जो कहा, हमने सब मान लिया। अब हम कुछ भी नहीं कर सकते। अब आपको ही सच बताना होगा। अब कब तक छुपाएँगे? ये सुनकर दादाजी गहरी सांस लेते हैं और कहते हैं, अंडस्को, तू सिद्धांत और गौरी का बेटा नहीं है। तू रिदांश का भाई है। असल में तू मेरे बड़े बेटे सूर्यांश का बेटा है। हाँ, बस रिदांश और तुम्हारी शक्ल मिलती है, क्योंकि यह नॉर्मल है, फैमिली में ऐसा होता है। कंसर्न्स में काफ़ी जगह पर ऐसा होता है, और हमारे यहाँ भी ऐसा ही था। तुम दोनों की बस शक्ल मिलती है। और जहाँ तक प्यार की बात है, हम मजबूर थे। हम भी तुमसे उतना ही प्यार करते हैं, जितना बाकी बच्चों से। और तेरा बाप नहीं चाहता कि हम तेरे साथ प्यार वाला रिश्ता रखें। वह चाहते हैं कि तू हमसे नफरत करे। हमारे साथ होते हुए भी उसने हमें मना किया है कि हम तुझे कुछ भी ना बताएँ, उसके बारे में भी ना बताएँ। पर हमने बता दिया, क्योंकि हम बहुत प्यार करते हैं तुझसे। इसलिए हम छिपा नहीं पाए। इन सब में हमारा कुछ भी हाथ नहीं है। हम तो खुद ही मजबूर हैं किस्मत के हाथों। और यहाँ तक कि तेरे साथ जो टॉर्चर होता था, वह भी हम जानबूझकर नहीं करते थे। वह कहता था कि वह तेरा बाप होकर तेरे साथ ऐसा करता है। मैं नफरत करता हूँ उससे। जब तू पैदा हुआ था, तब तेरी माँ को उसने बहुत ही बेदर्दी से सड़क पर छोड़ दिया था। न जाने अब वह कहाँ है। और जब तुझे लेने के बाद वह हमारे पास आया था, उसने कहा था कि इसका ख्याल रखना और इसे बहुत ज़्यादा तकलीफ देना। कोई प्यार वाला रिश्ता मत रखना। ये बोलते हुए दादाजी चुप हो जाते हैं और अपने घुटनों के बल बैठ जाते हैं। मेघांश के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है। इतने सालों तक जिसे उसने अपना दादाजी माना था, वह सब तो उसके माँ बाप थे ही नहीं, बल्कि उसके चाचा चाची थे। इसका मतलब बचपन से लेकर अब तक उसे धोखे में रखा गया था। यहाँ तक कि उसे दर्द भी उसके खुद के बाप के कहने पर दिया जाता था। उसके खुद के बाप ने उसकी माँ की ज़िंदगी बर्बाद कर दी और उसे छोड़ दिया। न जाने उसकी माँ कहाँ है। पहली बार मेघांश की आँखें नम हो जाती हैं। वह अपने दादाजी को देखता है और कहता है, अंडस्को, हमारी माँ अब कहाँ है?
ये सुनकर दादी जी कहती हैं, अंडरस्को, हमें नहीं पता। हमने बहुत ढूंढा, हमारे पास तो उसकी तस्वीर भी नहीं है। पर अगर हम उसे देखें तो पहचान जाएँगे। ये सुनकर मेघांश दांत पीसकर कहता है, अंडरस्को, और हमारे पिता। सिद्धांत ने कहा, अंडरस्को, वह अभी अपने आयरलैंड में है, जिसके बारे में किसी को पता नहीं। हमें भी नहीं पता, पर इतना पता है कि तेरी माँ इसी शहर में है। हमने काफ़ी ढूँढने की कोशिश की, पर वह मिली नहीं। जहाँ तक राधिका के माता पिता की बात है, उन्होंने जानबूझकर तुझे नहीं छोड़ा था। जब राधिका पैदा हुई थी, उसी दिन आकर उन्हें धमकी मिली थी कि अगर उन्होंने तुझे छोड़ा नहीं तो उन्हें भी मार दिया जाएगा। और उनकी बेटी को, यानी कि राधिका, आज तेरे साथ नहीं होती अगर उन्होंने ऐसा किया नहीं होता। जब राधिका तेरह साल की हुई, तेरी और उसकी शादी भी उनकी ही मर्जी थी। मतलब सब कुछ उनके प्लान के मुताबिक ही हो रहा है। पर अब ऐसा हमें नहीं होने देना है, क्योंकि वह तुझे अपना हथियार की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। तू जो अब इस पोजीशन पर है, दुनिया का इतना बड़ा माफिया है, सब तुझे इतना डरते हैं, वही तो वह चाहता है। और तू जो कर रहा है, वह भी वह चाहता है। वह दुनिया पर कब्जा करना चाहता है, जो कि वह कर लेगा जिस कदर तू आगे बढ़ रहा है। पर तू ये बता, तू खुश है ऐसी ज़िंदगी में? बच्चों के साथ एंजॉय करने का मन नहीं करता। क्यों इतने काले कामों में तूने खुद को उलझा लिया है? अभी भी वक्त है, वह सब छोड़ दे, एक नॉर्मल ज़िंदगी में आ जाए। और तू इतना पावरफुल है कि अब वह तेरा कुछ नहीं कर सकता। पर अगर तू ऐसे ही करता रहा तो वह तेरे भी आप है। मतलब तू इतना खतरनाक है तो सोच सकता है वह कितना खतरनाक है। शेघांश बिना एक्सप्रेशन से उनकी बातें सुन रहा था। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि आज उसे अपनी ज़िंदगी की इतनी बड़ी सच्चाई पता चली। उसने ये सब सोच भी नहीं था कि उसके साथ ऐसा होने वाला था। यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी की चाबी भी अभी किसी और के हाथ में थी। कोई और उसे हैंडल कर रहा था और वह समझ भी नहीं पाया कि वह इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है। ये सब सोचते हुए उसने बिना एक्सप्रेशन से सबको देखा और कुछ न कहकर वहाँ से निकल गया। कुछ ही देर में वह अस्पताल पहुँच गया और राधिका के पास जाने के लिए वार्ड का दरवाज़ा खोलकर अंदर गया। पर यह क्या, राधिका तो वहाँ पर थी ही नहीं। न तो उसका छोटा बेटा था और न ही राधिका। वह हैरान हो गया और मन में कहने लगा, अंडरस्को कहाँ गए वह दोनों? वह बहुत परेशान हो गया और उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। उसने अपने बच्चों और राधिका को ऐसे नहीं खो सकता था। उसे ढूंढना ही था। कुछ ही देर में पूरे शहर में उसके आदमी फैल गए राधिका को ढूँढने के लिए। यहाँ तक कि पूरे शहर में लॉकडाउन लगा दिया गया ताकि जो भी राधिका को लेकर जा रहा है, वह उसे ले न सके। राजावत मेंशन में सिद्धांत ने दादाजी से कहा, अंडरस्को, अब तक तो शायद उन्होंने राधिका को किडनैप कर लिया है। ना जाने अब कौन से बच्चे की ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है।
मेघांश के बच्चे बहुत मासूम हैं, राधिका की तरह। दादाजी ने कहा, अंडस्को, हमें ऐसे बैठे नहीं रहना चाहिए। हमें उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए। अब हम उसकी बात नहीं मानेंगे। दूसरी तरफ़, मेघांश की चाची, जिसने राधिका को गिराया था, दांत पीसते हुए बोली, अंडस्को, हम तुम्हारे प्लान को सक्सेसफुल नहीं होने देंगे। ये बोलते हुए वह बाहर चली गई और किसी को कॉल करके कहती है, अंडस्को, वह सब अब ढूंढ रहे हैं राधिका को और उन्होंने बॉस के साथ सारा दिल तोड़ दिया है। इधर, मेघांश घास बुरी तरह से पागल सा हो गया था। वह अपने बच्चों और राधिका को ढूंढ रहा था, लेकिन राधिका का कोई पता नहीं था। जैसे कि राधिका इस दुनिया से ही गायब हो चुकी थी। उसने बहुत कोशिश की, लेकिन राधिका कहीं भी नहीं मिली। वह परेशान होकर एक पहाड़ के किनारे खड़ा हो गया। उसके पीछे उसके सारे बच्चे भी थे जो मम्मी के लिए परेशान हो रहे थे। पर उसका बड़ा बेटा एकदम शांत था, उसके चेहरे पर कोई एक्सप्रेशन नहीं था। दूसरी तरफ़, एक आलीशान कमरे में राधिका और छोटा बेटा बेहोश पड़े हुए थे। उन दोनों की हालत देखकर किसी को भी तरस आ जाए। राधिका के हाथ में अभी भी सलाइन लगी हुई थी। कुछ ही देर में छोटे बच्चे को होश आ जाता है और वह धीरे धीरे उठकर राधिका को देखता है और उसे उठाने की कोशिश करता है। मम्मी मम्मी उठो, मम्मी उठो, ये कहाँ हैं? हम पापा कहाँ हैं? भैया कहाँ हैं? सब कहाँ हैं? पर राधिका नहीं उठती। इधर, एक अंधेरे कमरे में एक आदमी जो राजाओं की तरह बैठा था और उसके हाथ में रेड वाइन थी, उसका पूरा चेहरा नहीं दिख रहा था। उसके पास हाथ दिख रहे थे, जो गुलाब से सजाए हुए थे। वह सीसीटीवी पर यह सब देख रहा था। दूसरी तरफ़, सिद्धांत और दादाजी भी निकल पड़े थे राधिका और बच्चों को ढूँढने, क्योंकि यह बहुत ज़रूरी था, वरना फिर से उन्हें ब्लैकमेल करेंगे और वह ऐसा नहीं होने देंगे। पहले ही उन्होंने मेघांश की ज़िंदगी बर्बाद कर दी थी। उसका बचपन बर्बाद हो चुका था और अब जब उसे खुशियाँ नसीब हुई तो वह उसकी खुशियों में भी आ गया और उसे जीने की कोशिश किया। पर वह ऐसा नहीं होने देंगे, वह ढूंढ के ही रहेंगे राधिका को। इधर, एक औरत, जो काफ़ी खूबसूरत थी, कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आती है। उसके हाथ में एक बड़ी सी थाली थी, जिसे उसने टेबल पर रखा। थाली के ऊपर एक लाल कपड़ा ढका हुआ था। उस औरत को देखकर छोटा वाला बच्चा पूछता है, अंडस्को, आप कौन हैं? हमें यहाँ पर क्यों लाए हो? पापा कहाँ हैं? ये सुनकर औरत सिर झुकाकर कहती है, अंडस्को, हम कौन हैं? आपको सच में नहीं पता। ये बोलकर वह अपने आँसू साफ करती है। छोटे बच्चे को समझ ही नहीं आ रहा था कि यह कौन है और वह भला ऐसे कैसे किसी को पहचान सकता है, जो अपने मम्मी पापा और भाइयों के अलावा किसी को नहीं पहचानता है। तो क्या होने वाला है इसके बाद? क्यों मेघांश के खुद के पापा ने मेघांश के साथ ऐसा किया? क्या मेघांश पता लग पाएगा? और क्या मकसद है मेघांश के पापा का? किसने राधिका को किडनैप किया है? मेघांश राधिका को ढूंढ पाएगा? क्या कभी मेघांश अपने बच्चों के साथ और राधिका के साथ एक खुशहाल ज़िंदगी जी पाएगा? जानने के लिए पढ़ते रहिए। रात का वक्त।